हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपको बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं रोहिलखंड यूनिवर्सिटी के entrance exam form 2023 के बारे में। आपको पता ही होगा रोहिलखंड यूनिवर्सिटी और उससे एफिलेटेड कॉलेजेस में पीजी कोर्सेज में एडमिशन के लिए आपको एंट्रेंस एग्ज़ाम देना होता है, जिसके लिए पहले यूनिवर्सिटी की तरफ से आपके entrance exam form फिल कराए जाते हैं। तो अगर आप भी पीजी कोर्सेज में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। आप इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर बात कर लेते हैं कि इस समय एंट्रेंस एग्ज़ाम कौन-कौन से कोर्सेज में यूनिवर्सिटी की तरफ से कंडक्ट कराए जाते हैं। पिछले दो सालों से लगातार ये देखने के लिए मिल रहा है कि जो एंट्रेंस एग्ज़ाम है वो अब केवल एम एड, ठीक है, इसके अलावा एल एल एम और एम फिल, इन तीनों कोर्सेज़ के लिए एंट्रेंस एग्ज़ाम कराए जा रहे हैं। बाकी जितने भी कोर्सेज़ हैं उन सभी में आपका जो एडमिशन है वो मेरिट के बेस पर किए जा रहे हैं। जैसे कि एमएससी हो गया, पहले इसमें भी एंट्रेंस एग्ज़ाम होता था, ठीक है, कोविड नाइन्टीन से पहले जब कोरोना का समय नहीं था उससे पहले क्या होता था, एमएससी में भी एंट्रेंस एग्ज़ाम होता था, एंट्रेंस के आधार पर ही आपको एडमिशन मिलता था। इसी तरह से एलएलबी में भी आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम होता था, ठीक है, तो इसमें भी एंट्रेंस एग्ज़ाम के थ्रू एडमिशन मिलता था। और बी एल एड वगैरह और बी पी एड वगैरह जो कोर्सेज हैं उनमें भी आपके एंट्रेंस एग्ज़ाम के बाद ही जो एडमिशन है वो मिलते थे। उस समय क्या होता था, कई सारे कोर्सेज ऐसे भी होते थे जैसे कि बी एल एड हो गया या फिर बी पी एड वगैरह हो गया। जितनी सीटें यूनिवर्सिटी से एफिलेटेड कॉलेजेस में जो सीटें हैं जिस पर आपका एडमिशन होता है, सीटों से कम स्टूडेंट्स ही एडमिशन के लिए आवेदन करते थे। यानी कि एंट्रेंस एग्जाम देने के लिए जब फॉर्म फिल कराए जाते थे तो वो सीटों से कम होते थे, तो वहाँ पर एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट नहीं कराया जाता था, जिस वजह से कुछ कोर्सेज में यूनिवर्सिटी ने क्या किया, आपका जो एंट्रेंस एग्जाम वाली प्रक्रिया है वो समाप्त कर दी। और कुछ कोर्सेज में क्या किया गया, अभी कोविड नाइन्टीन के समय काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स हुई थी एडमिशन के समय और एग्ज़ाम कराने के समय, ठीक है, उस समय यहाँ पर लॉकडाउन वगैरह लगा हुआ था, तो उस समय यूनिवर्सिटी ने मेन मेन जो कोर्सेज हैं, ठीक है, उनके केवल एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट कराए। जैसे कि अभी मैंने बताया आपको एम एड का एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट कराया, एल एल एम का एंट्रेंस एग्जाम हुआ और एम फिल वगैरह का जो आपका एंट्रेंस एग्जाम है, इन तीन कोर्सेज के एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट हुए। लेकिन अभी क्या है, 2023 में किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, सारे एग्ज़ाम सही से हो रहे हैं, ठीक। और इस समय यूनिवर्सिटी की तरफ से जो आपके एंट्रेंस एग्जाम है वो किसी भी कोर्सेज में हो सकता है, यानी कि एमएससी में भी हो सकता है, एमएड में तो आपको होगा ही होगा, एलएलबी में भी हो सकता है, एलएलएम में भी होगा और एमफिल में होगा और बीएलएड में भी हो सकता है, ठीक है। यानी कि जिन कोर्सेज में अभी एंट्रेंस एग्जाम चल रहे थे उनमें तो होगा ही होगा, बाकी जिन कोर्सेज में पहले नहीं हो रहे थे दो तीन साल से उनमें भी आपका एंट्रेंस एग्जाम हो सकता है, लेकिन कन्फर्म तभी होगा जब यूनिवर्सिटी की तरफ से ऑफिशियल नोटिस जारी किया जाएगा। अब आप कहेंगे तो आप यहाँ पर हमें पहले से जानकारी क्यों दी जा रही है, क्योंकि कई सारे स्टूडेंट्स जानकारी मांगते हैं, वो ये चीज़ जानना चाहते हैं कि entrance exam form कब फिल किए जाएंगे, तो मैं इसीलिए आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर बाद में आप ये ना कहिएगा कि जानकारी नहीं थी, तो ऐसे में ये सारी चीज़ों को आप पहले से ही कंफर्म कर लीजिएगा कि किसी भी कोर्स में एंट्रेंस एग्जाम हो सकता है। यूनिवर्सिटी की तरफ से जैसे ही entrance exam form fill करने के लिए नोटिस आएगा उसमें सारी चीज़ें मेंशन होंगी कि कौन कौन से कोर्सेज के एंट्रेंस एग्जाम होंगे। बाकी यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा एम एड, एल एल एम और एम फिल, इन तीन कोर्सेज में हंड्रेड परसेंट आपका एंट्रेंस एग्जाम होगा। बाकी जो अदर कोर्सेज बचे हुए हैं पीजी कोर्सेज में, जिसकी M S C, L L B और बी एल एड और बी पी एड वगैरह, उनमें एंट्रेंस एग्जाम हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, यूनिवर्सिटी के ऊपर डिपेंड करता है। फिलहाल आप अपनी तैयारी बनाकर रखिएगा। Entrance exam form यूनिवर्सिटी के अभी काफ़ी ज़्यादा समय लगेगा entrance exam form आने में, क्योंकि अंडर ग्रेजुएट कोर्स कंप्लीट करने वाले स्टूडेंट्स ही पीजी कोर्स में एडमिशन लेते हैं। यूजी कोर्स जिन स्टूडेंट्स का कंप्लीट होता है वही स्टूडेंट्स एडमिशन लेते हैं। तो जब आपके यूजी के एग्ज़ाम होते होंगे, ठीक है, जिस समय यूजी के एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएंगे उसी समय आपके क्या है पीजी के जो entrance exam form है वो फिल करा जाएंगे, क्योंकि यूजी वाले जो स्टूडेंट्स यहाँ पर कंप्लीट करते हैं अपना बीए, बीएससी, बीकॉम वगैरह, वही स्टूडेंट्स आगे M M, M, M S C या फिर एल एल बी या फिर एल एल एम वगैरह या फिर बी एल एड या फिर एम एड वगैरह यहाँ पर करते हैं। जो बी एड वाले स्टूडेंट्स होते हैं वो एम एड का entrance exam form fill करते हैं। तो ऐसे में अभी काफ़ी ज़्यादा समय है entrance exam fill, form fill होने में, लगभग आप मानकर चलिए मई या उसके बाद में ही आपको entrance exam form देखने के लिए मिल पाएंगे। कई सारे स्टूडेंट्स के कमेंट्स आ रहे थे, जिस वजह से मैंने आपको यहाँ पर क्लियर कर दिया। Entrance exam form fill होने में अभी काफ़ी ज़्यादा समय है, दो से तीन मंथ अभी आपके लग सकते हैं। और आप मानकर चलिए कि मई या उसके बाद ही आपके जो entrance exam form है वो जारी किए जाएंगे। और अभी यहाँ पर M S C, L L B ये कोर्सेज ऐसे हैं और इसके साथ बी एल एड, ये तीन कोर्सेज ऐसे हैं जिसमें कंफर्म नहीं है अभी कि आपका एंट्रेंस एग्जाम होगा या नहीं होगा। बाकी यूनिवर्सिटी की तरफ से जो भी ऑफिशियल नोटिस आएगा उसके आधार पर ही जो भी जानकारी होगी वो आपको आगे प्रोवाइड करा दी जाएगी। तो आप अपनी जो तैयारी है वो अच्छे से बनाकर रखिएगा। बाकी दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो नीचे comment बॉक्स में टाइप कर सकते हैं। मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you so much for watching this video.